नमस्कार साथियों, Virtual Tube में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम है राहुल कुमार और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं generation of computer के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। साथियों, कुछ टाइम पहले तक generation of computer में सिर्फ हार्डवेयर में हुए चेंजेस को ही जनरेशन चेंजेस में रखा गया था, बट प्रेजेंट टाइम में जनरेशन का मतलब हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी में हुए चेंजेस से होने लगा है। बेसिकली generation of computer को फाइव पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। First generation, second generation, third generation, fourth generation and fifth generation. जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे फोर्थ जनरेशन तक सिर्फ हार्डवेयर में हुए चेंजेस को ही शो कर रही है, but in last generation artificial intelligence आने के बाद हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर चेंजेस दोनों इंक्लूड हो गई है। तो चलिए थोड़ा विस्तार से पढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं First Generation की। दोस्तों, जिसका टाइम पीरियड 1949 से 1956 तक था। इसमें बेसिकली इनिएक और एडसेक जैसे मैकेनिकल computer को रखा गया था। अगर आपको इनिएक और एडसेक के बा-, आ, बारे में जानना है तो आप हमारे पुराने लेक्चर्स को देख सकते हैं। ना हम लोग बात करते हैं इसमें जो, आ, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट या टेक्नोलॉजी के रूप में वैक्यूम ट्यूब का यूज किया गया था। आ, बेसिकली वैक्यूम ट्यूब बहुत ही जल्दी हीट होने लगती थी दोस्तों, जिसकी वजह से रूम में एसी का होना बहुत ही ज़रूरी होता था। इसके हीट होने का दोस्तों सबसे बड़ा रीज़न, इसमें 18,000 वैक्यूम ट्यूब एक साथ यूज किया जाता था, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी का बहुत ही ज़्यादा यूज होता था। ना हम लोग बात करते हैं इसके स्टोरेज डिवाइस की। दोस्तों स्टोरेज डिवाइस में मैग्नेटिक ड्रम और पंच कार्ड का यूज किया गया था, ठीक है। दोस्तों First Generation computer को ऑपरेट करने के लिए मशीन लैंग्वेज का यूज किया जाता था। बेसिकली मशीन लैंग्वेज 0 एंड 1 के फॉर्मेट में होती है, जिसे हम बाइनरी फॉर्मेट भी बोलते हैं, और computer को सिर्फ 0 एंड 1 के फॉर्मेट में ही समझ में आती है। अगर हम इसे लैंग्वेज के फॉर्मेट में कोई, कोई भी डेटा इनपुट देंगे तो वो, अ, उसे सबसे पहले, अ, 0 एंड 1 के फॉर्मेट में कन्वर्ट करेगी, फिर, आ, हमें आउटपुट प्रोवाइड करेगी। दोस्तों First Generation computer में जो कंप्यूटर्स होते थे वो सारे मैकेनिकल बेस्ड computer होते थे, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है। इसमें जितने भी कंप्यूटर्स हैं वो सारे मैकेनिकल बेस्ड computer हैं, जैसे कि ENIAC, EDSAC, UNIVAC, I B M seven zero one and I B M six fifty. अब हम लोग बात करते हैं सेकेंड Generation computer की, जिसका टाइम पीरियड 1956 से 1963 तक था। दोस्तों इसमें बेसिकली आई बी एम 1401 और हनीवेल 400 जैसे कंप्यूटर्स हुआ करते थे।
अब हम लोग बात करते हैं इसके टेक्नोलॉजी की। दोस्तों, इसमें टेक्नोलॉजी के रूप में ट्रांजिस्टर का यूज किया गया था। ट्रांजिस्टर के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ट्रांजिस्टर एक सॉलिड स्टेट डिवाइस होता था जो कि सेमीकंडक्टर मेटल से बना होता था। ट्रांजिस्टर का साइज वैक्यूम ट्यूब के कंपैरिजन में थोड़ा छोटा हो गया था एंड इसमें इलेक्ट्रिसिटी का जो कंजप्शन था वो भी कम था वैक्यूम ट्यूब के कंपैरिजन में, ठीक है। दोस्तों, इस जनरेशन में मैग्नेटिक कोर को प्राइमरी मेमोरी और मैग्नेटिक टेप को सेकेंडरी मेमोरी के लिए यूज किया गया था, ठीक है। ना हम लोग बात करते हैं लैंग्वेज की, जो कि हम लोगों ने First Generation में पढ़ा था कि मशीन लैंग्वेज का यूज किया गया था, बट यहाँ पे थोड़ा अपग्रेड होके यहाँ पे असेंबली लैंग्वेज आ गया था। दोस्तों, असेंबली लैंग्वेज के बारे में हम, हम लोग अगर थोड़ा सा जानें तो एक सिंपल वर्ड में मैं आपको इसको समझाता हूँ कि असेंबली लैंग्वेज होता क्या है। मान लो एक बंदा है जिसे सिर्फ इंग्लिश आती है, ठीक है, और दूसरा बंदा है जिसे हिंदी आती है। चलो आ, ये एग्जांपल हटाते हैं, चलो अपने मोदी जी का एग्जांपल लेते हैं। मान लो मोदी जी हैं, मोदी जी जाते हैं रसिया, ठीक है, वो मिलते हैं वहाँ के पीएम से एंड रशियन पीएम को हिंदी नहीं आती है एंड मोदी जी को रशियन लैंग्वेज नहीं आती है। अब वहाँ पे क्या होगा, एक ट्रांसलेटर की ज़रूरत होगी जिसे दोनों लैंग्वेज आती होगी, रशियन एंड हिंदी, ये दोनों लैंग्वेज आएगी। जब भी मोदी जी कुछ अपना भाषण देंगे तो सबसे पहले वो ट्रांसलेटर उसे रशियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करेगा एंड पुतिन जो भी रशियन पीएम है उन तक वो पहुंचाया जाएगा, ठीक है। यही काम अपना असेंबली लैंग्वेज करता है। असेंबली लैंग्वेज सबसे पहले क्या करता है, जैसे मैंने कोई भी टेक्स्ट Computer को दिया, ठीक है, उस टेक्स्ट को असेंबलर क्या करता है, सबसे पहले उसे जीरो एंड वन के फॉर्मेट में कन्वर्ट करता है एंड Computer तक वो डेटा उसे पहुंचाता है, ठीक है। जैसे मान लो मैंने हेलो लिखा, ठीक है, हेलो Computer को समझ में नहीं आएगा, ठीक है, तो सबसे पहले असेंबलर क्या करेगा, हेलो को जीरो एंड वन के फॉर्मेट में कन्वर्ट करेगा, ठीक है, बाइनरी फॉर्मेट बोल सकते हैं उसे हम, बाइनरी फॉर्मेट में कन्वर्ट करेगी, फिर Computer तक पहुंचाएगी एंड Computer फिर उसे हेलो को इनपुट में लेके आउटपुट के रूप में किसी भी आउटपुट डिवाइस के थ्रू उसे आउटपुट दे देगी। ना हम लोग बात करते हैं दोस्तों, सेकेंड जनरेशन में जो कंप्यूटर्स हुआ करते थे वो I B M fourteen zero one, Honeywell four hundred, Mark three, I B M six fifty और I B M seven zero nine four है। अब हम लोग बात करते हैं थर्ड जनरेशन Computer की, जिसका टाइम पीरियड 1964 से 1971 था।
इसमें बेसिकली PDP-8 और PDP-11 जैसे कंप्यूटर्स हुआ करते थे। PDP means personal data processor. दोस्तों इसका फुल फॉर्म हमें याद रखना है, एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पर्सनल डेटा प्रोसेसर, जिसका भी मैं फुल फॉर्म अगर आपको यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ तो सोच लो इसका ये फुल फॉर्म आप, आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है एंड कभी ना कभी ये एग्जाम में आया हुआ है। दोस्तों थर्ड जनरेशन में जो टेक्नोलॉजी का यूज किया गया था वो इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज किया गया था। रिप्लेस किसे किया? ट्रांजिस्टर को रिप्लेस किया, ठीक है। फर्स्ट टाइम जैक किल और रॉबर्ट नॉइसेस ने इंटीग्रेटेड सर्किट को बनाया था, जिसमें स्टार्टिंग में 10 से 20 कनेक्शंस होते थे, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कनेक्शंस हम लोग बोल सकते हैं, 10 से 20 इलेक्ट्रॉनिक कनेक्शंस होते थे, जिसे एसएसआई बोलते थे। SSI means small scale integration. उसके बाद दोस्तों 100 से 200 कनेक्शंस होने लगे, जिसे हम लोग मीडियम स्केल इंटीग्रेशन बोलने लगे। एंड फिर टेक्नोलॉजी अपग्रेड होके एलएसआई आ गया। उसके बाद एलएसआई को हम लोग बोल सकते हैं लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, जिसमें 1000 से 2000 कनेक्शंस होने लगे थे। दोस्तों इस जनरेशन में मेमोरी और स्टोरेज डिवाइस की जगह पे हार्ड डिस्क का यूज होना स्टार्ट हो गया था, जिसका स्टार्टिंग साइज 5 एमबी के करीब था। दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे आ, जो लैंग्वेज यूज किया जाने लगा वो लैंग्वेज था high level language. First generation में हम लोगों ने मशीन लैंग्वेज को पढ़ा था, सेकंड जनरेशन में हम लोग असेंबली लैंग्वेज को पढ़ा था, एंड थर्ड जनरेशन में थोड़ा अपग्रेड होके हाई लेवल लैंग्वेज आ गया था। दोस्तों हाई लेवल लैंग्वेज जो हमारा फर्स्ट हाई लेवल लैंग्वेज है वो फोर्ट्रान है, जो कि फर्स्ट टाइम जॉन बैकस ने 1954 में इन्वेंट किया था या बनाया था बोल सकते हैं। इसका सबसे बेस्ट काम जो होता था दोस्तों वो साइंटिफिक और मैथमेटिकल एप्लीकेशंस के लिए होता था, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं हाई लेवल लैंग्वेज क्या होता है। हम लोगों ने जिस तरह से असेंबली लैंग्वेज पढ़ा था कि ये ट्रांसलेटर के लिए यूज होता है, उसी तरह से हाई लेवल लैंग्वेज को समझते हैं। दोस्तों हाई लेवल लैंग्वेज को समझना बहुत ही आसान है। जैसे आप लोगों ने साउथ इंडियन मूवीज़ तो आप लोग देखते ही होंगे, ठीक है। साउथ इंडियन मूवीज़ क्या होता है, तमिल में होता है, मलयालम में होता है, स्टार्टिंग में बनाया जाता है, बस उस बट उसे डब करके जो हिंदी ऑडियंस है उसे हिंदी लैंग्वेज तक पहुंचाया जाता है। मतलब डब किया जाता है सबसे पहले, उसके बाद हिंदी ऑडियंस तक पहुंचाया जाता है। सेम टू सेम हम लोग हाई लेवल लैंग्वेज के इसमें समझते हैं कि हाई लेवल लैंग्वेज में क्या होता है, कुछ भी टेक्स्ट हम लोग पहुंचाते हैं, हमें कुछ नहीं करना है, वो डब करती है डायरेक्ट 0 एंड 1 के फॉर्मेट में एंड computer तक पहुंचा देती है। एंड computer क्या करती है, हमें आउटपुट दे देती है जो भी हम लोग इनपुट प्रोवाइड करते हैं। इनपुट प्रोवाइड किया, उसका जो, जो भी आउटपुट आना होता है वो ऑटोमेटिक आउटपुट हमें मिल जाता है, ठीक है।
दोस्तों थर्ड जनरेशन computer में ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज होना स्टार्ट हो गया था। यहाँ पे दो टाइप का ऑपरेटिंग सिस्टम यूज होता था। सबसे पहले तो character user interface and command line interface, ये दो टाइप का ऑपरेटिंग सिस्टम होता था, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम को हम लोग डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं आगे के लेक्चर्स में। बस आप लोग यहाँ ये समझ लो कि थर्ड जनरेशन में ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज होना स्टार्ट हो गया था and C U I and C L I जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम यूज हो रहे थे। इसका एक एग्जाम्पल हम लोग समझ लेते हैं, M S DOS and M S command prompt हम लोग, ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम आया था फर्स्ट ऑपरेटिंग सिस्टम था। M S DOS and M S command आपको अगर देखना है तो आप अगर विंडोज़ यूज़ करते हो तो आप कमांड में जाके इस चीज़ को देख सकते हो। अभी भी ये चीज़ इंटीग्रेटेड मिलता है, ठीक है। आ, दोस्तों आ, अगर मैं इसके फीचर्स की बात करूं, आ, क्योंकि first generation and second generation में बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कंप्यूटर्स हुआ करते थे। यहाँ पे क्या हुआ, computer एक्यूरेट और रिलायबल हो गया था पिछले जनरेशन के कंपैरिजन में, ठीक है। इसका साइज़ पिछले जनरेशन computer कंपैरिजन में छोटा हो गया था, क्योंकि यहाँ पे टेक्नोलॉजी के रूप में इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज होना स्टार्ट हो गया था, ठीक है। यहाँ या दोस्तों यहाँ पे भी एसी की ज़रूरत पड़ती थी क्योंकि computer हीट होते थे, computer का साइज़ थोड़ा बड़ा होता था जिसकी वजह से computer हीट होते थे। एंड जो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन था वो पिछले जनरेशन के कंपैरिजन में थोड़ा कम हो गया था यहाँ पे, ठीक है। फिर भी ये कंप्यूटर्स बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली था एंड आम लोगों तक ये पहुंच नहीं पाए थे या आम लोग इसे परचेज नहीं कर पा रहे थे। तो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं फोर्थ जनरेशन computer के बारे में, जो कि एक रिवॉल्यूशन जनरेशन हम लोग कह सकते हैं कि मतलब ये जनरेशन आने के बाद computer एक अलग ही रास्ते पे चली गई थी, मीन्स लोगों तक पहुंच गई थी, हर घर में पहुंच गई थी फोर्थ जनरेशन में। अब इसका टाइम पीरियड दोस्तों 1971 से 1919 था, 1990 तक था, जिसमें क्रे और आईबीएम पीसी और एप्पल computer जैसे कंप्यूटर्स हुआ करते थे। दोस्तों क्रे के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो क्रे एक फर्स्ट सुपर computer है, पहला सुपर computer क्रे का computer था, ठीक है। <clears throat> दोस्तों यहाँ पे टेक्नोलॉजी के रूप में माइक्रो प्रोसेसर का स्टार्ट हो गया था। इसमें आईसी एक सिंगल चिप में डाली, डाली जाने लगी, ठीक है, जो कि वीएलएसआई टेक्नोलॉजी पे थी। VSI means very large scale integration. और यहाँ पे जो कनेक्शंस होते थे वो 5000 से 20,000 तक कनेक्शंस, इलेक्ट्रॉनिक कनेक्शंस होते थे। साथियों माइक्रो प्रोसेसर के बारे में आप, मैं आपको एक बात बता दूं कि सबसे पहला माइक्रो प्रोसेसर इंटेल कॉर्पोरेशन ने बनाया था एंड ये जो फर्स्ट माइक्रो प्रोसेसर था वो इंटेल 4004 था। ये हमें याद रखना है, एग्ज़ाम प्रोस्पेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत बार पूछा गया है कि फर्स्ट माइक्रो प्रोसेसर कौन है, कौन सा है, तो इंटेल फोर डबल जीरो फोर हमें याद रखना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे फोर्थ जनरेशन में क्या हुआ, माइक्रो Computer एक टर्म आ गया। माइक्रो Computer टर्म क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे माइक्रो प्रोसेसर का यूज होने लगा, ठीक है। दोस्तों इस जनरेशन में स्टोरेज डिवाइस का जो यूज होता था, वो स्टोरेज डिवाइस क्या किया गया था कि Computer में ही इंटीग्रेट कर दिया गया था। पहले क्या होता था, स्टोरेज डिवाइस जो होता था वो अलग से स्टोरेज डिवाइस Computer के साथ रखा जाता था, बट यहाँ पे स्टोरेज डिवाइस को Computer के साथ इंटीग्रेट करके Computer को और, और भी छोटा कर दिया गया, ठीक है। एंड जैसा कि मैंने आपको थर्ड जनरेशन में बताया था कि घर घर तक ये कंप्यूटर्स नहीं पहुंच पा रही थी, बट यहाँ पे Computer का साइज छोटा होने की वजह से एंड, uh, इसकी जो कॉस्ट थी वो भी कम हो गई थी, और उसकी वजह से ये कंप्यूटर्स घर घर तक पहुंच गई थी। दोस्तों यहाँ इस जनरेशन में हाई लेवल लैंग्वेज के रूप में सबसे पहला टाइम सी लैंग्वेज का यूज किया गया था, जिसे डेनिस रिची ने इन्वेंट किया था। दोस्तों फोर्थ जनरेशन में first time G U I graphical user interface का यूज किया गया था, जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम के रूप में जी यू आई का यूज किया गया था। दोस्तों ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का मतलब होता है यूजर किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को ग्राफिकल आइकॉन और विजुअल इंडिकेटर के रूप में इंटरेक्ट करे। जैस, जैसा कि आप लोग विंडोज़ एक्सपी यूज, आपने विंडोज़ एक्सपी यूज किया होगा स्टार्टिंग में, मतलब उसके बाद विंडोज़ सेवन आया, उसके बाद विंडोज़ टेन आया। अभी तो हम लोग विंडोज़ टेन यूज कर रहे हैं। तो विंडोज़ टेन में आप लोग देख, देखते होंगे कि किसी भी चीज़ को इंटरेक्ट करने के लिए हम, हम लोग ग्राफिक्स का यूज करते हैं। Graphics operating system graphical way में दिया, दिया होता है। वहाँ पे हमें ये नहीं कि कोडिंग करना है एंड उसके बाद Computer तक हमें इन सबसे पहले कोडिंग करके Computer को इनपुट देना है, उसके बाद Computer हमें आउटपुट देगा, ऐसा नहीं होता। हर चीज़ यहाँ पे ग्राफिकल वे में प्रेजेंट किया, किया गया है ऑपरेटिंग सिस्टम में। यहाँ पे हमें कुछ नहीं, आ, बस विजिट करना है एंड अपना जो भी इनपुट, जैसे कुछ भी इनपुट हमें देना होता है तो वो Computer ऑटोमेटिक हमें आउटपुट प्रोवाइड कर देती है। जी यू आई का सबसे बड़ा आ, मतलब क्या बोल सकते हैं हम लोग, बेनिफिट है, ठीक है। अब हम लोग इसके फीचर्स की बात करते हैं। फीचर्स में तो आ, सबसे पहले तो वी एल एस आई का यूज होना स्टार्ट हो गया था, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। उसके बाद इस जनरेशन, ये जनरेशन Computer बहुत ही सस्ता हो गया था, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, पोर्टेबल एंड रिलायबल हो गया था। यहाँ पे जो आउटपुट में गलती होने का परसेंटेज था वो बहुत ही कम हो गया था, मतलब ना के बराबर ही आउटपुट यहाँ पे गलत आता था। जैसे कि आपने एक मूवी देखी होगी, मूवी का नाम मुझे याद नहीं आ रहा, बट मैथमेटिकल एक लेडीज़ थी जो कि इंडिया से फॉरेन गई थी एंड वो अपन उसे अगर कुछ भी आ, बोला जाता था, जैसे टू प्लस टू क्या होता है, या ये तो बहुत छोटा हो गया, बट एक बड़े लेवल पे कोई भी मैथमेटिकल इक्वेशन अगर उसे दिया जाता था सॉल्व करने के लिए, तो वो within a fraction of second वो उस मैथमेटिकल इक्वेशन को सॉल्व करके बता देती थी। बट उसी थर्ड जनरेशन में क्या हुआ था कि computer के पास भी वो मैथमेटिकल इक्वेशन दिया गया एंड उस लेडीज़ को भी मैथमेटिकल इक्वेशन दिया गया। उस लेडीज़ ने उसे सही सही उस मैथमेटिकल इक्वेशन को बताया, बट computer ने जो आउटपुट प्रोवाइड किया वो गलत आउटपुट प्रोवाइड किया। तो थर्ड जनरेशन में ये प्रॉब्लम थी कि कभी-कभी आउटपुट जो आता था वो गलत होता था आउटपुट वहाँ पे, ठीक है। तो फोर्थ जनरेशन में ये सारे जितने भी आ, क्या बोल सकते थे डिसएडवांटेजेस थे, उस डिसएडवांटेज को हटा दिया गया था एंड यहाँ पे आउटपुट ना के बराबर गलत आती थी। और अगर मैं इसके, हाँ, फोर्थ जनरेशन में दोस्तों अगर मैं बोलूँ तो यहाँ पे माउस का यूज होना स्टार्ट हो गया था, कीबोर्ड का यूज होना स्टार्ट हो गया था एंड माइक्रो प्रोसेसर जैसे टर्म का, माइक्रो प्रोसेसर जैसे टर्म यहाँ पे आ गई थी। जैसा कि मैंने आपको बताया था micro processor, first micro processor कौन सा है, तो ये सब याद रखना हमें, ये सब कौन कौन सा टर्म यूज होना स्टार्ट हो गया था। एंड uh, अगर आपको माउस एंड कीबोर्ड के बारे में पढ़ना है कि माउस कीबोर्ड क्या है, मतलब किस कब इन्वेंट हुआ था, किसने इन्वेंट किया, तो आप हमारे पुराने लेक्चर्स को देख सकते हैं। ना हम लोग बात करते हैं Fifth Generation computer की, जो कि 1991 से अभी तक है। Fifth Generation computer में दोस्तों परम जैसे सुपर कंप्यूटर्स का इनोवेशन हो गया था। Fifth Generation computer में टेक्नोलॉजी के रूप में एस एल एस आई का यूज किया गया था। S L S I means super large scale integration, जिसमें वन लाख से टेन लाख तक का कनेक्शंस होते हैं। कनेक्शंस हर जनरेशन में धीरे धीरे मतलब बढ़ ही रहे हैं, ठीक है। दोस्तों इस जनरेशन में artificial intelligence, voice recognition, mobile communication और सैटेलाइट कम्युनिकेशन को स्टार्ट किया गया है, ठीक है। यहाँ पे हाई लेवल लैंग्वेज के रूप में Java, dot net, visual basic, R programming, machine language का यूज होना स्टार्ट हो गया है, ठीक है। हार्ड डिस्क का साइज़ भी दोस्तों यहाँ पे बढ़ गया है, वन जी बी से फाइव टी बी के करीब हार्ड डिस्क का साइज़ यहाँ पे हो गया है। दोस्तों इस जनरेशन में हर दिन computer के साइज को छोटा किया जा रहा है, जिसके रिजल्ट में हम लोग स्मार्ट वॉच को भी एक computer के रूप में देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों Fifth Generation में सबसे बड़ी इनोवेशन ये है कि एम्बेडेड, एम्बेडेड सॉफ्टवेयर्स आने लगे। एम्बेडेड सॉफ्टवेयर का मतलब ये होता है कि सॉफ्टवेयर प्लस हार्डवेयर का जो कॉम्बिनेशन होता है वो एम्बेडेड सॉफ्टवेयर होता है। दोस्तों first generation, second generation, third generation तक जनरेशन तक सिर्फ मैकेनिकल बेस्ड computer होते थे। फोर्थ जनरेशन में थोड़ा बहुत हम लोग सॉफ्टवेयर का यूज करना स्टार्ट कर दिए थे, बट Fifth Generation में टोटली हम लोग सॉफ्टवेयर डिपेंडेंट मशीन को बनाना स्टार्ट कर दिया है। जैसे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एग्जांपल हम लोग ले सकते हैं कि कुछ भी करने की हमें ज़रूरत नहीं है, जो भी इन इनपुट हमें सिर्फ देना है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो मशीन लर्निंग के थ्रू क्या करती है, उसे पूरा एनालाइज करती है एंड हमें आउटपुट प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो ये सब ये सब क्यों हो रहा है? ये सब सॉफ्टवेयर यूजेस बढ़ने की वजह से हो रहा है, ठीक है। तो हमें सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यही याद रखना कि जो, जो सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी का यूज होना स्टार्ट हुआ वो Fifth Generation में बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया, मतलब उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है। एंड uh, इसकी वजह से इनोवेशंस भी बहुत सारे हो रहे हैं, ठीक है। और बेसिकली एम्बेडेड सॉफ्टवेयर का यूज होना स्टार्ट हो गया। जो एम्बेडेड सॉफ्टवेयर का अगर मैं एग्जांपल लूँ तो आपके घर में वॉशिंग मशीन ले लो, आप माइक्रोवेवन वेव ले लो, या जो अभी स्मार्ट वॉच हैं या एलेक्सा है, ये सब एम्बेडेड सॉफ्टवेयर्स हैं, ठीक है। यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ हमें वॉइस रिकग्नाइजेशन के थ्रू उन्हें इनपुट देना है एंड वो हमें आउटपुट देके प्रोवाइड कर देती है। दोस्तों बात करने को तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि Fifth Generation में हम लोग बात कर सकते हैं, बट ये आने वाले लेक्चर्स में हम लोग अगर टॉपिक के साथ बात करें तो ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं तक। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो आप सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक करें। वीडियो को लाइक करने के बाद एक मोटिवेशन मिलता है। एंड ये चैनल अभी नई नई चैनल है, कुछ दिन तक मैंने इसे बंद रखा था क्योंकि कुछ काम ऐसे थे जिसकी वजह से मुझे इसे बंद रखना पड़ा, बट मैं इसे फिर से स्टार्ट कर रहा हूँ। तो आप लोग की सपोर्ट की बहुत ही ज़रूरत है। आप इसे लाइक, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए जिसे computer पढ़ना है वहाँ तक आप पहुँचा पहुँचा सकते हैं। इवन जो ट्वेल्थ के बच्चे हैं, टेंथ के बच्चे हैं, जो आगे जाके सॉफ्टवेयर फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो उन तक ये वीडियो पहुँचाइए, क्योंकि उनको ये नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। और आप अगर कंपटीशन कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, बैंक, एसएससी या रेलवे का, तो आपके लिए तो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो मिलते हैं आगे आने वाले लेक्चर्स में, जो कि जल्द ही आएगी। Thank you.